Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 27th of June 2021. तो गाइज आज है तारीख 27 जून 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है बहामस को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबा समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जिसके अंदर बात करी गई है गवर्नमेंट ने अलर्ट वगैरह को जारी कर दिया है डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर। आज के टाइम पर जो ये डेल्टा वेरिएंट है और जो डेल्टा प्लस वेरिएंट है ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो चुका है, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर ये ऑलरेडी फैल चुका है और इंडिया के अंदर भी बात करें तो बहुत तेज़ी से ये फैलता हुआ नज़र आ रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर ये एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी के अंदर ले आया गया है। उसी वजह से जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है उन्होंने स्टेट्स को वार्निंग दी है कि जो डेल्टा प्लस वेरिएंट है आज के टाइम पर ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न है और अपनी जो ट्रांसमिसिबिलिटी वगैरह है ये इंक्रीज़ कर चुका है, मतलब कि ज़्यादा ट्रांसमिसिबल हो चुका है, लोगों को बहुत बुरी तरह से अफेक्ट कर रहा है। कोई इसका जो एंटीबॉडी रिस्पांस वगैरह जो भी है वो भी कम हो चुका है, यानी कि ट्रीट करने में भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कमी आती हुई नज़र आ रही है। उसके बाद यहाँ पर यह भी बोला गया कि जो स्टेट्स हैं वो ज़्यादा फोकस करें किस चीज़ के ऊपर, डेल्टा वेरिएंट के ऊपर, इसके रिगार्डिंग कुछ मेजर्स लें, कुछ स्टेप्स उठाएं ताकि जो ये वायरस वगैरह है इसको पूरी तरह से अभी हम लोग रोक सकें इसको स्प्रेड होने से, क्योंकि अभी हम लोगों ने सेकेंड वेव देखा है, नहीं चाहते हैं कि थर्ड वेव भी हम लोग देखें। ठीक है, अब यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल और साइड में देखने को मिलेगा जिसमें डब्ल्यू एच ओ ने एक स्टेटमेंट दिया, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये बोला है कि जो डेल्टा वेरिएंट है वो आज के टाइम पर लगभग 85 कंट्रीज़ के अंदर देखने को मिल रहा है और बहुत तेज़ी से ट्रांसमिट हो रहा है। खासकर यूके वगैरह में देखें तो यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से हो गया है, इंडिया में भी बहुत सारे केसेस आपको डेल्टा वेरिएंट के देखने को मिल जाएंगे। क्वेश्चन ये है, अब हम लोग अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को रिलेट करें तो यहाँ से क्या निकल कर आएगा, वो है डेल्टा वेरिएंट। ये क्या है, वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, वेरिएंट ऑफ कंसर्न क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली बात यहाँ पर डेल्टा प्लस वेरिएंट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो डेल्टा प्लस इसको हम लोग A Y dot one variant भी बोलते हैं और एक तरीके से ये एक नया वेरिएंट है। देखो पहले हमारे पास इंडिया के अंदर एक डिस्कवर करा गया था वेरिएंट जिसका नाम था डेल्टा वेरिएंट, लेकिन इसके अंदर भी चेंज हो गया, इसके अंदर म्यूटेशन हुआ, इसके अंदर बदलाव हुआ और बदलाव होने के बाद क्या हो गया, ये बन गया डेल्टा प्लस वेरिएंट, ठीक है। और यहाँ पर ये पहले से ही खतरनाक था और प्लस में जाकर यह और ज़्यादा खतरनाक हो चुका है, ऐसा यहाँ पर कहना है जो भी हमारे साइंटिस्ट हैं उनका। उसके बाद जो ये डेल्टा प्लस वेरिएंट है इसको कैरेक्टराइज किया जाता है के फोर वन सेवन नाइन से, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है के फोर वन सेवन नाइन करके यहाँ पर ये म्यूटेंट है जो कि ये बदलाव हुआ है इस कोविड नाइन्टीन के अंदर, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो चुका है। नाउ अब एक क्वेश्चन ये भी आता है कि हाँ ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी के अंदर डाला गया है, तो ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न होता क्या है, तो मैं अभी आपको यहाँ पर बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अभी जो मैंने आपको नोट्स दिखाए थे नीचे, अगर आप लोगों को वो सारे नोट्स चाहिए, अगर आपके पीडीएफ में वाले नोट्स ओपन नहीं होते हैं जो कि मैंने अभी पीडीएफ में ओपन किए थे, तो आप लोग जाकर सिंपली टेलीग्राम पर एक और चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, Deepak Yadav Education नोट्स करके वो चैनल है, ठीक है, उसको जाकर आप लोग ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको ब्रैकेट में नोट्स मिल जाएगा, तो दोनों ही चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको पीडीएफ, नोटिफिकेशन, बाकी सारी चीज़ें मिल जाती हैं और जो भी नोट्स होते हैं वो मैं यहाँ पर सेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब ये वाली पिक्चर देखो, ये वाली पिक्चर भी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको मालूम होगा पिछले कुछ दिनों में बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर अलग-अलग वेरिएंट्स को डिस्कवर किया गया, जैसे कि यूके के अंदर अल्फा वेरिएंट को डिस्कवर किया गया और साउथ अफ्रीका के अंदर बीटा वेरिएंट को डिस्कवर किया गया। इस इनके अल्फा बीटा नाम पहले नहीं थे, इनको पहले अगर यूके के अंदर एक वेरिएंट डिस्कवर किया गया था, इसका नाम था B dot one dot one dot seven करके, काफ़ी बार हम लोगों ने पढ़ा है। तो इसका नाम बाद में इसको आप कह सकते हो, पहले तो यूके वेरिएंट ही बोला जाता था इसको, जहाँ जिस कंट्री के अंदर जो भी आप कह सकते हो वेरिएंट देखने को मिला है उस कंट्री का नाम दे दिया गया है। जैसे कि साउथ अफ्रीका के अंदर देखने को मिला तो साउथ अफ्रीका वेरिएंट, ब्राज़ील के अंदर देखने को मिला तो ब्राज़ील वेरिएंट, इंडिया के अंदर देखने को मिला तो इंडियन वेरिएंट, ऐसे यहाँ पे नाम दिए जा रहे थे। लेकिन डब्ल्यू एच ओ बीच में आया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, और इसने बोला है कि देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, किसी भी कंट्री का नाम जो है आगे नहीं लगाया जाएगा, इससे रेसिज्म वगैरह को काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन मिल जाता है। तो अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर करने को ये बोला है इन्होंने, डब्ल्यू एच ओ ने नाम दे दिया, जैसे यूके के अंदर जो वेरिएंट था उसको आप लोग यूके वेरिएंट नहीं बोलेंगे, उसको अल्फा बोलेंगे, ठीक है। उसी तरीके से हम इंडिया की बात करेंगे, हमारे लिए इंडियन वेरिएंट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पहले इसको B dot one dot six one seven dot two करके बोला जाता था इसको, लेकिन अब जो है डब्ल्यू एच ओ ने इसका नाम दिया है डेल्टा वेरिएंट, ठीक है। तो इसी के अंदर ये चेंज हुआ है, इसी के अंदर म्यूटेशन हुआ, और म्यूटेशन मैंने आपको बताया अभी जो नाम बताया था के फोर वन सेवन नाइन करके, ठीक है। तो ये जो म्यूटेशन हुआ है इसकी वजह से ये डेल्टा प्लस बन चुका है, ये और ज़्यादा थोड़ा सा खतरनाक हो चुका है। अब आप लोग देख पाओगे ये जो चारों वेरिएंट हैं बेसिकली ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी के अंदर डाले गए हैं, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे। वेरिएंट ऑफ कंसर्न मतलब इनको लेकर काफ़ी चिंता वाली बात है, इनका जो ट्रांसमिसिबिलिटी रेट है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आया है। उसके बाद यहाँ पर जो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पर आपको बहुत सारे वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यूएस का एक वेरिएंट है, ब्राज़ील का है, मल्टीपल कंट्रीज़ का है, यहाँ पर इंडिया का एक और वेरिएंट है, ठीक है। अब आपको मालूम होगा यहाँ पर six B point one B point one point six one seven point one है और ये जो आप कह सकते हो कंसर्न वाली कैटेगरी के अंदर है, यहाँ पर B point one point six one seven point two है, ठीक है। इतना छोटा सा यहाँ पर बदलाव है दोनों के बीच में। और बहुत सारी रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि जो ये डेल्टा वेरिएंट है इसका ट्रांसमिसिबिलिटी रेट, इन्फेक्शन रेट छः परसेंट है। छः परसेंट मतलब अगर एक व्यक्ति को ये डेल्टा वेरिएंट होता है तो वो छः लोगों को भी इन्फेक्ट कर सकता है, छः लोगों को फैला सकता है। तो आप समझ सकते होंगे इसका इन्फेक्शन रेट कितना ज़्यादा है, उसी वजह से इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी के अंदर डाला गया है। आई होप आप लोग ये अच्छे से समझ गए होंगे ये क्या है एग्जैक्टली। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल जिसके अंदर जो हमारे ओमर अब्दुल्ला साहब हैं, इनका कहना यह है कि देखो अगर डीलिमिटेशन चाहिए जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, तो अभी आपको मालूम होगा 24 जून को मीटिंग हुई है, उसमें वहाँ पर डिस्कशन ये किया गया कि डीलिमिटेशन को लाया जाएगा और यहाँ पे जो इलेक्शंस वगैरह कंडक्ट करवाए जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर में। तो वहाँ के जो भी लीडर्स हैं एक तरीके से वो अगेंस्ट में भी है, क्योंकि उनका तो कहना यह है कि आप लोग स्टेटहुड रिस्टोर कर दो, यानी कि जो हमने आर्टिकल 370 और 35 ए को एब्रोगेट किया था वो वापस से रिस्टोर कर दो, ऐसा वहाँ के लीडर्स का कहना है। और उसी तरीके से जो उमर अब्दुल्ला है, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस वाइस प्रेसिडेंट हैं, ये इन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि देखो अगर चाहता है सेंटर कि आप कह सकते हो डिलिमिटेशन लाना, तो डिलिमिटेशन लिया है, लेकिन डिलिमिटेशन से पहले आपको स्टेटहुड देना पड़ेगा, यानी कि जो वो रिस्टोरेशन करना पड़ेगा आर्टिकल थ्री सेवेंटी का और थर्टी फाइव ए का, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है, जो कि आपको पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे आर्टिकल्स देखने को मिल रहे होंगे। नाउ इसी टाइप का आर्टिकल एक आगे भी दे रखा है जहाँ पर डिलिमिटेशन के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें दी हैं। तो ये डिलिमिटेशन एग्जैक्टली होता क्या है मैं अभी आप लोगों को आगे बताऊंगा। ओके, नाउ देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल दे रखा है जिसमें बोला गया है फार्मर्स ने कंप्लीट कर लिया अपना सात महीने का प्रोटेस्ट। लगातार आपको मालूम होगा जैसे ही हमने पिछले साल तीन फार्म लॉज लेकर आए थे और उसी के रिगार्डिंग फार्मर्स ने लगातार प्रोटेस्ट किया है और सात महीने हो चुके हैं इस प्रोटेस्ट को और प्रोटेस्ट अभी भी जारी है। उसी के बारे में एक छोटी सी अपडेट दी गई है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि ये चीज़ बताई गई, क्या एक यूनिक चीज़ है जो कि आप लोगों को ध्यान रखना है। अभी यहाँ पे 26 जून था कल, और 26 जून को इन फार्मर्स ने ऑब्जर्व किया है सेव एग्रीकल्चर और सेव डेमोक्रेसी डे, तो आपको ये ध्यान रखना है। खेती बचाओ और लोकतंत्र बचाओ दिवस यहाँ पर ऑब्जर्व किया गया है, मनाया गया है हमारे फार्मर्स के द्वारा, ठीक है। एक तरीके से संयुक्त किसान मोर्चा ने एब्जॉर्व किया है ये सारी चीज़ें, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, देन उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक स्टेटमेंट दे दिया गया है, जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है उसने इन्फॉर्म किया सुप्रीम कोर्ट को और ये बोला है कि लगभग 186 करोड़ वैक्सीन के डोजेस की हम लोग को ज़रूरत है अगर हम लोगों को सभी लोगों को वैक्सीन देनी है तो, खासकर 18 साल से ऊपर वाले लोग। सिंपल है, यानी 18 साल से ऊपर वाले लोग जितने भी इंडिया के अंदर, अगर हमें उनको दोनों डोजेस देनी है वैक्सीन की तो लगभग एक करोड़ यहाँ पे डोजेज हम लोगों को चाहिए वैक्सीन के, तब हम लोग जाकर उनको ये वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवा पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे एक थोड़ा सा आप कह सकते हो टर्म्स वगैरह डिफाइन करे गए। देन उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, army aviation raises tempo in operations along the LAC करके यहाँ पे आर्टिकल है। इसमें क्या बोला जा रहा है, आपको मालूम होगा जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वहाँ पर टेंशन्स कोई नई नहीं है, बहुत टाइम पहले से लगभग एक साल, एक से डेढ़ साल होने वाला है, लगातार टेंशन्स क्रिएट हो रही हैं और चाइना की वजह से यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अब जो है एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर लोग एलओसी और एलएसी के अंदर थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एलएसी यहाँ पर है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो कि चाइना के साइड आपको देखने को मिलेगा। एलओसी जो है वो है लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि आपको पाकिस्तान की साइड में देखने को मिलेगा। यहाँ पर तो आप देख पाओगे यह है इंटरनेशनल बाउंड्री, ठीक है, इधर भी आपको ये देखने को मिलेगा ये इंटरनेशनल बाउंड्री है, लेकिन ये जो अक्साई चीन वाला एरिया है इसके ऊपर चाइना ने कब्जा कर रखा है। ये जो पीओके वाला पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला एरिया है इसको पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है, इसके ऊपर इसको पाकिस्तान ऑक्यूपाई कर रखा है। लेकिन अब यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो पाकिस्तान की साइड है लाइन ऑफ कंट्रोल है और इधर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। यहाँ पर बात करी जा रही है आर्टिकल के अंदर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की, यहीं पर पिछले एक डेढ़ साल से लगातार कॉन्फ्लिक्ट जारी है इंडिया और चाइना के बीच में। ओके, अब यहाँ पे देखो कॉन्फ्लिक्ट वगैरह जारी है वो बात अलग है, लेकिन हमारे कुछ आप कह सकते हो कि इक्विपमेंट्स वगैरह जैसे कि हेलीकॉप्टर्स वगैरह वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं, जैसे चीता चेतक हेलीकॉप्टर है हमारे आर्मी के, वो पुराने हो चुके हैं और इसके बारे में आप लोग देख पाओगे लगातार आर्टिकल्स आ ही रहे हैं और काफ़ी बार हमने डिस्कस भी किया है। लेकिन अब क्या है ना, ये बोला जा रहा है कि हमने जैसे जैसे टेंशन्स क्रिएट हुई एल के ऊपर, हमने बहुत सारी चीज़ों के अंदर डेवलपमेंट होते हुए देखा है, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने अपने आर्मी के अंदर इंडक्ट करी हैं, जैसे कि गॉगल यहाँ पर एक तरीके से ये आप कह सकते हो हेलीकॉप्टर्स वगैरह हम लोगों ने इंडक्ट करे हैं। उसके बाद यहाँ पर और क्या है, एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर को हमने इंडक्ट किया है। देन उसके बाद यहाँ पे ये बोला गया है नब्बे एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर, जैसे कि आप कह सकते हो और बहुत सारे वेपन्स वगैरह हो गए और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ बॉम्ब्स वगैरह भी हो गए, ये सब हम लोगों ने अपनी आर्मी के अंदर ऐड किया है, ठीक है, पिछले कुछ टाइम में। और ये जो नब्बे एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर्स हैं और पिछहत्तर रुद्रा हेलीकॉप्टर्स हैं, इसको भी हमने अपनी सर्विस के अंदर लिया है, जिसको बनाया गया है हमारे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। और उसके बाद यहाँ पे आर्मी एविएशन ने यहाँ पर यह भी बोला है कि देखो काफ़ी तेज़ी से हमारा ये डेवलपमेंट होता हुआ नज़र आया है, खासकर डिफेंस सेक्टर में, लेकिन अभी इसके अंदर और भी ज़्यादा स्ट्रेंथ की ज़रूरत है। तो इसी की वजह से हम लोग और भी चीज़ों के ऊपर काम कर रहे हैं, जैसे कि आने वाले एक दो साल के अंदर ए एच सिक्सटी फोर अपाची हमारे पास होने वाला है, ये बेस्ट अटैक हेलीकॉप्टर है, ठीक है, जो हमारी हेल्प करेगा। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास और भी जैसे कि रशियन हेलीकॉप्टर्स आने वाले हैं, जिसको हम लोग लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर बोलते हैं। और आपको मालूम होगा पिछले कुछ दिनों भी यह हेलीकॉप्टर न्यूज़ के अंदर था, ठीक है, मैंने डिस्कस भी किया था। रशिया का जो ये हेलीकॉप्टर है के डबल टू सिक्सटी, ठीक है, यह हेलीकॉप्टर हम लोग लेने वाले हैं और ये जल्दी से हमारे पास आएगा, तो इसकी कैपेबिलिटी वगैरह ज़्यादा है। अब ये जो हेलीकॉप्टर्स वगैरह जो नई नई चीज़ें जो हमारे पास आएंगी, ये हमारे पुराने वाले हेलीकॉप्टर्स को रिप्लेस कर देंगी। जो चीता चेतक हेलीकॉप्टर है, ऑब्वियसली बात है ये काफ़ी पुराने भी हो चुके हैं, ठीक है।
अब ये जो टू के ए टू टू सिक्सटी है, इसके बारे में आपको डेफिनेटली बताया था, आपको मालूम होगा, ठीक है। देखो नोट्स वगैरह भी मैंने सेंड कर रखे हैं। तो ये जो हेलीकॉप्टर है इसका नाम है कामोव डबल टू सिक्सटी है, यूटिलिटी हेलीकॉप्टर। ये आर्टिकल आपका प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, GS paper three defence technology के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये जो हेलीकॉप्टर है 2015 में इंडिया और रशिया ने मिलकर एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट किया था 200 हेलीकॉप्टर्स के लिए, और ये जो डील थी वो थी वन बिलियन यूएस डॉलर्स की। और जो ये कामोव डबल टू सिक्सटी है, इसका मतलब है जो भी पुराने हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं, चेतक और चीता हेलीकॉप्टर, उसको वापस से रिप्लेस किया जाए और ये नए हेलीकॉप्टर्स लिए जाएं। अब जो ये डिज़ाइन है बेसिकली एक रशिया का डिज़ाइन है और रशिया जो है हम लोगों को ये सेल भी कर रहा है। एक तरीके से आपको सेल करने की बात नहीं कह सकते हम लोग, ये जो हेलीकॉप्टर हैं ये इंडिया में ही बनाए जा रहे हैं। इंडिया में बनाए जाएंगे कि जॉइंट वेंचर के थ्रू। जॉइंट वेंचर मतलब इसके अंदर रशियन कंपनी और इंडियन कंपनी मिलकर इंडिया के अंदर जो है ये हेलीकॉप्टर इंडिजीनियसली बनाने वाली हैं। इसके अंदर Indian Russia India Russia helicopters limited ये कंपनी काम करेगी। इसके अंदर दो कंपनीज होंगी, जैसे कि इंडिया की होगी इंडिया हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और रशिया का होगा रशियन हेलीकॉप्टर, जो कि मिलकर इन हेलीकॉप्टर्स को असेंबल करेंगी इंडिया के अंदर। और इस हेलीकॉप्टर के पेलोड कैपेसिटी के बारे में बात करें तो इसको एक लाइट हेलीकॉप्टर बोला जाता है और ये जो आप कह सकते हो कितना लोड लेकर चल सकता है, लगभग एक टन तक का ये वज़न उठा सकता है। बहुत सारे स्पेशल फीचर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर कोएक्सल रोटर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। इसकी जो लिफ्ट वाली पावर है इसको और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। जो रोटर्स हैं इसकी वजह से इसकी जो पेलोड कैपेसिटी है वो भी और ज़्यादा अच्छी हो जाती है और ये ज़्यादा सामान को कैरी कर सकता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि हम लोगों ने क्यों लिया है, तो अब यहाँ पे आपको मालूम चली गया होगा हमारे जो चेतक और चीता हेलीकॉप्टर हैं वो लगभग तीस साल पुराने हो चुके हैं, तो उनको रिप्लेस करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता पड़ जाती है। और इंडियन आर्मी को आज के टाइम पर इन हेलीकॉप्टर्स की रिक्वायरमेंट क्यों है, क्योंकि हम लोगों को लगभग चार सौ से भी ज़्यादा हेलीकॉप्टर्स की ज़रूरत है आर्मी को, ऐसा यहाँ पे आर्मी ने स्टेटमेंट दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको ये इस हेलीकॉप्टर का पिक्चर भी दिखा देता हूँ ताकि आप लोग इसको और ज़्यादा अच्छे से देख सको। ये है K A double two sixty helicopter, okay. अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल दे रखा है जिसके अंदर बात करी गई है relief for man held under UP anti conversion law. काफ़ी टाइम बाद ये anti conversion law you news के अंदर देखने को मिल रहा है। अदरवाइज़ ये पिछले साल न्यूज़ में था दिसंबर के टाइम पर, ठीक है। दिसंबर के बाद से काफ़ी लंबे समय से न्यूज़ में आया नहीं है। अब यहाँ पे देखो एक मैन था, एक आदमी जिसको यहाँ पर इस लॉ के अंदर में चार्ज किया, फिलहाल उसको अब यहाँ पर रिलीफ वगैरह दे दिया गया है, ठीक है, उसको एक थोड़ी सी छूट वगैरह दे दी गई है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। इसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है, ये यूपी एंटी कन्वर्जन लॉ है क्या एग्जैक्टली, इसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो ये ऑर्डिनेंस लाया गया था, आपको मालूम होगा यूपी के अंदर लॉ लाया गया था, इसका नाम था prohibition of unlawful religious conversion ordinance 2020। तो 2020 में इसको लाया गया था। उसके बाद इसका काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म वगैरह भी होता हुआ नजर आया था। आपको याद होगा हमने बहुत सारे एडिटोरियल्स वगैरह डिस्कस किए थे जिसके अंदर इस लॉ को क्रिटिसाइज़ भी किया गया था।
तो जो यूपी कैबिनेट है उसने क्लियर किया इस ऑर्डिनेंस को, इन्होंने यहाँ पर बैन कर दिया एक तरीके से जो रिलीजियस कन्वर्जन होता है मैरिज के लिए उसको पूरी तरह से बैन किया था इस लॉ के अंदर। क्या है एग्जैक्टली आगे हम डिफाइन करेंगे। तो ये जो लॉ है इसके बारे में मैंने अभी इसका नाम बताया, इसने लगभग यहाँ पर रिकमेंड ये किया है कि लगभग आप देख सकते हो कि होता क्या है, मैं आपको सिंपल से समझा देता हूँ कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी मेल व्यक्ति क्या करे क्या ना करे, किसी फीमेल को, ठीक है, किसी फीमेल को ज़बरदस्ती यहाँ पर शादी ना करे। अगर ज़बरदस्ती शादी करता है या फिर फोर्सफुली जो है इसका रिलीजन बदलवाता है या फिर उसको बेवकूफ़ बनाकर उसका रिलीजन चेंज करवा लेता है, ठीक है, कि हाँ शादी करने के बहाने से रिलीजन चेंज हो जाता है, ठीक है, शादी करने के बहाने से रिलीजन चेंज करवा लेता है, उस टाइप की चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगर फोर्सफुली, ठीक है, ज़बरदस्ती काम होता है यहाँ पर फीमेल के साथ, ये सारी चीज़ें ज़बरदस्ती यहाँ पर कन्वर्ट कराया जाता है फीमेल के रिलीजन को, तो उसके रिगार्डिंग ये लॉ काम करता है और इसके अंदर बहुत सज़ा वगैरह भी मिल जाती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको देखना है सज़ा, फ़ाइन, सभी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ पर जो जेल है वो तीन से दस साल की होती है अगर यहाँ पर वीमेन है, S C S T community से बिलोंग करती है तो, ठीक है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। देन उसके बाद इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है एस सी एस टी कम्युनिटी से अगर कोई विमेन बिलोंग करेगी, ठीक है, उसके साथ ये सब होगा तो जो आप कह सकते हो कि सज़ा है वो थोड़ी सी और ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और आपको जो नोटिस पीरियड वगैरह है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के सामने जाएगा, ठीक है, इस चीज़ को लेकर ये सारी चीज़ें बताई गई थी, ठीक है। छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, इसको बारे में ध्यान रखना कि इसका क्या नाम है और क्या एग्जैक्टली इसका पर्पज़ है। देन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आप लोगों को एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा जहाँ पर डिस्कस किया गया है why does Jammu and Kashmir delimitation exercise matter. अब यहाँ पर ये जो डीलिमिटेशन एक्सरसाइज है वो क्यों मैटर करती है, क्योंकि यहाँ पर क्या होने वाला है, जो यह प्रोसेस है इसके अंदर आप लोग देख पाओगे सात और कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ को ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उसको लेकर यहाँ पर ये काफ़ी फ़ायदा होता हुआ नजर आएगा। नाउ एग्जैक्टली डीलिमिटेशन क्या है तो उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ये आर्टिकल आपका गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। GS paper two, Indian constitution, election, statutory bodies, ये सारे टॉपिक्स आपको अपने एग्जाम के देखने को मिल जाएंगे। अब ये डिलिमिटेशन होता क्या है, डिलिमिटेशन का मतलब है एक्ट और प्रोसेस ऑफ फिक्सिंग लिमिट्स और बाउंड्रीज ऑफ टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। जो भी आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी आपको मालूम होगा कि जितने भी मान लो जम्मू कश्मीर का मैप है इसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी देखने को मिलेंगी और अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है बिलोंग करता हुआ नजर आएगा, ठीक है। अब जो है इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ की जो बाउंड्रीज़ वगैरह है उसको फिक्स करना या फिर उसको वापस से रिड्रॉ करना, उसके अंदर बदलाव करना, वो सब यहाँ पर आपको डिलिमिटेशन के अंदर देखने को मिलेगा। मैं आपको सिंपल से एक फंडा ये बता देता हूँ, यहाँ पर क्या होने वाला है, ये जो पॉपुलेशन है उसको लेकर बातचीत करी जाती है। मान लो यहाँ पर जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर का रीजन है, अब यहाँ पे अलग अलग आपको कॉन्स्टिट्यूएंसीज देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पे क्या होगा, डिलिमिटेशन बहुत पहले आया था, उसके बाद से यहाँ पर बहुत सारे बदलाव हो चुके होंगे, पॉपुलेशन वगैरह बढ़ चुकी होगी, ठीक है। अब यहाँ पे पॉपुलेशन जैसे जैसे चेंज हुई है उसके हिसाब से यहाँ पे हो सकता है सीट वगैरह बढ़ा दी जाए, ठीक है। और यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज वगैरह है उसको ऐड कर दिया जाएगा इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर उसी को लेकर चर्चा होती है। अब क्या है एग्जैक्टली आगे हम थोड़ा सा बढ़ेंगे तो आगे आपको यहाँ पे अच्छे से क्लियर होगा। डिलिमिटेशन क्या है, एक इक्वल रिप्रेजेंटेशन देता है इक्वल पॉपुलेशन को। मतलब अब यहाँ पर समझो कि देखो कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है, कोई एरिया है यहाँ पर जहाँ पर हैं एक लाख लोग, ठीक है, हाँ एक लाख लोग हैं। अब इनके ऊपर एक है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, इनको कंट्रोल करने वाला कौन है, एक एमपी है। अब दूसरी तरफ हैं दस लाख लोग, ठीक है, अब इनके ऊपर कितना है, इनके ऊपर भी एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। अब क्या होगा, यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा डिफरेंस है, ठीक है। अब इसी को इक्वल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए यहाँ पे क्या करने वाले हैं हम लोग, यहाँ पर क्या होगा, ये जैसे जैसे पॉपुलेशन के अंदर बदलाव हो रहा है उसके हिसाब से जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके अंदर भी बदलाव कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं डीलिमिटेशन के अंदर में। उसके बाद ये डीलिमिटेशन आता कहाँ से, तो आपको ध्यान रखना है आर्टिकल 82 के अंदर जो पार्लियामेंट है वो डीलिमिटेशन एक्ट को यहाँ पे इनेक्ट करता है और इसने इनेक्ट किया भी है। और हर सेंसस के बाद, और आपको मालूम है सेंसस दस साल के अंदर क्रिएट होता है, देन उसके बाद यहाँ पर डीलिमिटेशन इनेक्ट किया जा सकता है। देन उसके बाद आर्टिकल 170 के अंदर जो स्टेट्स हैं उनको डिवाइड किया जा सकता है टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ के अंदर, ठीक है, इस डिलिमिटेशन एक्ट के अकॉर्डिंग में, तो उसी के बारे में बात करी गई है। देन उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट डिलिमिटेशन एक्सरसाइज को कैरी किया गया था आ, हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा 1950 और 1951 के आसपास, और उसी के साथ डिलिमिटेशन कमीशन को बनाया गया 1952 में। अब जो ये कमीशन है ये चार बार अपना सेटअप हो चुका है, चार बार कब कब, 1952 में, 1963 में, 1973 में और 2002 के अंदर यहाँ पे देखने को मिलेगा। नाउ ये जो कमीशन है इसके अंदर कौन कौन से लोग होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। आप कह सकते हो जो कमीशन है इसको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और ये कमीशन वर्क करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ मिलकर। इसके अंदर रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, रेस्पेक्टिव स्टेट इलेक्शन कमिश्नर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। बहुत सारे फंक्शंस ये अपने आप कह सकते हो प्ले करता हुआ नजर आता है, जैसे कि जो नंबर एंड बाउंड्रीज है कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ की उसको डिटरमाइन करना, और साथ ही साथ जो पॉपुलेशन है उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ के अंदर उसको यहाँ पर एक इक्वल रिप्रेजेंटेशन देना, और साथ ही साथ जो शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं उनकी सीट्स को आप कह सकते हो आइडेंटिफाई करना, जो रिजर्व सीट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करने का यहाँ पर ये काम करता हुआ नज़र आता है। जो डिलिमिटेशन कमीशन है ये इंडिया का एक हाई पावर बॉडी है, और जिसने अगर यहाँ पे अपना लॉ इनेक्ट कर दिया है तो उस लॉ को आप कह सकते हो किसी कोर्ट के आगे चैलेंज नहीं किया जा सकता है। उसके बारे में यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। जो नोट्स वगैरह वो आपको टेलीग्राम पर भी मिल जाएंगे, ध्यान रखना, मैंने आपको बता दिया है, तो इसके बारे में आपको स्टोर करके रख लेना है सारी इन्फॉर्मेशन। नाउ आते हैं पेज नंबर एट के ऊपर, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे जो कि वैक्सीन से रिलेटेड हैं, ठीक है, ये सब चीज़ों से रिलेटेड है, ठीक है। डिलिमिटेशन को मैंने अभी यहाँ पे एक छोटा सा ओवरव्यू दिया है, थोड़ा सा आपको डिटेल में समझना है तो परसों वाला वीडियो देख लेना। परसों वाला वीडियो आपने देखा होगा तो आप इजीली जो है समझ पाओगे उसको।
ठीक है, क्योंकि पिछले तीन चार दिन से हम लोग चर्चा कर रहे हैं इस डिलिमिटेशन को लेकर। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल एक छोटा सा यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने यहाँ पर अपोज किया है। वहाँ का आप कह सकते हो कि जो कि उत्तराखंड के फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं हरक सिंह रावत, इनके डिसीजन को एक्सपर्ट्स लोगों ने अपोज किया। अब इनका डिसीजन क्या था? इनका डिसीजन ये है कि जो कॉर्बेट और राजाजी टाइगर रिजर्व है इसको पूरे साल के लिए खोल दिया जाए, पूरे साल ओपन रखा जाए। अब ऐसा क्यों है? अब आप कहोगे कि पूरे साल नहीं खुलता, तो देखो पूरे साल कहाँ खुलता है, जून से लेकर मिड नवंबर के बीच तक ये जो टाइगर रिजर्व्स हैं ये बंद रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये बोला गया इसको पूरा साल खोल दिया जाए, तो इससे यहाँ पे एक्सपर्ट कह रहे हैं कि एनिमल क्रुएल्टी आपको नजर आएगी, क्योंकि आप लोग जो है यहाँ से पैसा कमाना चाहते हो पूरे साल खोल के, इनकम जनरेशन है, और ये एक क्रुएल्टी देखने को मिलेगी, निर्दयता देखने को मिलेगी एनिमल्स के प्रति, तो यहाँ पे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इस डिसीजन को अपोज किया गया है एक्सपर्ट्स के द्वारा, ठीक है। तो ये बताया गया। नाउ उसके बाद अब यहाँ पे इस आर्टिकल में दो तीन चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट आप समझ गए होंगे। एक तो हमारे लिए ये जो दो टाइगर रिजर्व है, एक तो हमारे लिए कॉर्बेट टाइगर रिजर्व, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद राजाजी टाइगर रिजर्व, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हैं क्या टाइगर रिजर्व, यहाँ पे आप लोग देख पाओगे, ये नोट्स भी दे रखे हैं। कॉर्बेट टाइगर रिजर्व ये लोकेटेड है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड के अंदर। ये जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसको लॉन्च किया गया था 1973 में कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर, ठीक है, जो कि एक कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का ही पार्ट है। देन उसके बाद जो रामगंगा, सोन नदी, मंडल, पेलिन और कोसी, ये जो मेजर रिवर्स हैं जो कॉर्बेट नेशनल पार्क से फ्लो होती हुई नजर आती हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे एक डेटा ये बताता है कि भारत के अंदर लगभग 2019 तक 50 टाइगर रिजर्व्स थे भारत में। अब आप बताओ 2021 के अंदर टोटल कितने टाइगर रिजर्व्स हैं इंडिया के अंदर, ठीक है। नहीं पता है तो सर्च करना, लेकिन पता ज़रूर होना चाहिए, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। अब यहाँ पर क्या है, दूसरा टाइगर रिजर्व का क्या देखने को मिलेगा आपको, दूसरा टाइगर रिजर्व है राजा जी टाइगर रिजर्व। अब यहाँ पर ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जीएस पेपर थ्री पहले वाला जो हमने डिस्कस किया है टाइगर रिजर्व, वो भी जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। बस लोकेशन यहाँ पे ध्यान रखना, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पाओगे इसकी लोकेशन हरिद्वार उत्तराखंड के आसपास आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। और उसके बाद इसका जो बैकग्राउंड की बात करें तो यहाँ पर आपको सेंचुरीज देखने को मिलेंगी उत्तराखंड के अंदर। थ्री सेंचुरीज थी पहले, वो थी राजा जी, मोतीचूर और चिला, ठीक है। अब इन तीनों को मिला दिया गया और इन तीनों को मिलाने के बाद एक बहुत बड़ा सा प्रोटेक्टेड एरिया बना दिया गया। देन उसके बाद इसको नाम दिया गया राजाजी नेशनल पार्क 1983 के अंदर। देन उसके बाद यहाँ पे जो नाम है राजा जी, ये कैसे पड़ा, एक फ्रीडम फाइटर थे, आपको मालूम होगा, सी राजा गोपालाचारी, तो इनके ऊपर यहाँ पर ये राजा जी नाम रखा गया है। अब फीचर्स क्या क्या है यहाँ पर आप देख पाओगे, जो एरिया है ना, north west limit of habitat of Asian elephant देखने को मिलेगा। फॉरेस्ट टाइप्स जो है यहाँ पे आप जो राजाजी नेशनल पार्क है, ठीक है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो फॉरेस्ट टाइप है, इनमें साल फॉरेस्ट है, रेवरेंड फॉरेस्ट देखने को मिल जाएंगे, मिक्स्ड फॉरेस्ट देखने को मिल जाएंगे, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। लगभग तेईस प्रजातियाँ मिलती हैं जानवरों की, ठीक है, लगभग तीन सौ पंद्रह बर्ड की प्रजातियाँ मिलती हैं। बहुत सारे जानवर जैसे कि elephants, tigers, leopard, deer, goral, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पर इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया था दो हज़ार पंद्रह में, इससे पहले नेशनल पार्क हुआ करता था, तो उसके बारे में याद रखना। और विंटर्स के टाइम में जो वन गुज्जर्स होते हैं वो यहाँ पर रहने आ जाते हैं, ठीक है, उनका होम कहलाता है ये, ठीक है। तो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट ये हो सकती हैं। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है US will continue to back Pakistan. अब क्या है, देखो यूएस और अफगानिस्तान को लेकर काफ़ी सारी बातचीत चली रही है। आपको मालूम होगा अफगानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। एक तरफ अफगानिस्तान की सरकार है, दूसरी तरफ तालिबान है और दोनों के बीच में डिस्प्यूट चलता हुआ नजर आ रहा है। और यूएस बीच में यहाँ पर आप देख पाओगे क्या है कि यूएस की आर्मी आ चुकी थी अफगानिस्तान के अंदर दो हज़ार एक के अंदर। जो भी चीज़ें हैं, ये हिस्ट्री जो है यहाँ पर हम लोगों ने काफ़ी कवर कर रखी है। नाइन इलेवन अटैक हुआ था, उसके बाद यूएस की जो आर्मी है वो अफगानिस्तान के अंदर घुस गई थी दो हज़ार एक में, लेकिन अभी तक जो है वो ट्रूप्स वापस नहीं निकले हैं। अब यहाँ पर उन ट्रूप्स को विड्रॉ किया जा रहा है और जो डेडलाइन डेट है वो ग्यारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पे क्या होगा, जो बाइडन अपने सारे अमेरिकन ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेंगे अफगानिस्तान से। अब जैसे जैसे विड्रॉ कर रहे हैं अफगानिस्तान से, तो क्या हो रहा है कि अफगानिस्तान की सरकार और दो जो दूसरी तरफ तालिबान है, दोनों के बीच में डिस्प्यूट्स नज़र आ रहे हैं। तालिबान जो है हो सकता है वापस से बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो एक्टिव हो जाए और बहुत ज़्यादा अपने जैसे पहले एक्टिविटीज़ दिखाता था उसी टाइप की एक्टिविटीज़ यहाँ पर वापस से करने लगे। तो इसको लिए यहाँ पर जो अफ़गानिस्तान के आज के टाइम पर जो प्रेसिडेंट हैं अब्दुल गनी, अशरफ गनी, ठीक है, यहाँ पर इन्होंने जो है बातचीत करी है हमारे यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन से, ठीक है। तो यहाँ पर इनके बीच में डिस्कशन भी हुआ है और यहाँ पर जो अफ़गानिस्तान के ये अशरफ गनी साहब हैं, इनका कहना यह है कि देखो ऐसा करना भी नहीं चाहिए था, एक सपोर्ट मिलना चाहिए था अफ़गानिस्तान को, ठीक है, यूएस की ट्रूप से। तो यूएस यहाँ पे ये बोलता है कि लगातार यूएस आप कह सकते हो सपोर्ट करने वाला है अफ़गानिस्तान को, ऐसा नहीं है कि यूएस जो है छोड़ देगा। हालांकि जो इनके ट्रूप्स हैं वो विड्रॉ करे जा रहे हैं, ट्रूप्स निकल जाएंगे कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे वही स्टेटमेंट दिया गया है। यहाँ पे जो ट्रूप्स हैं इनके may be leave but our support for Afghanistan is not ending, ऐसा यहाँ पे जो बाइडन ने बोला है। उसके बाद अफगानिस्तान को यहाँ पे ये बोला गया Afghanis Afghans are going to have decide their future what they want. यहाँ पर अब इनको डिसाइड करना पड़ेगा अपना फ्यूचर, यहाँ पे जो चाहते हैं उसके बारे में यहाँ पर ये बोला गया है। तो ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में एक छोटा सा आइडिया आप लोग रख सकते हो, ठीक है। मतलब क्या है कि अभी जो ये काम होना है, यानी यूएस अपने ट्रूप्स वो विड्रॉ करेगा डेफिनेटली, लेकिन अफगानिस्तान को वो सपोर्ट भी करता हुआ नजर आएगा। देन उसके बाद एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जो आपको मालूम होगा जॉर्ज फ्लॉयड है, ठीक है। जॉर्ज फ्लॉयड के बारे में कल सॉरी कल कह रहा हूँ, पिछले साल से ही आप लोगों ने काफ़ी बार पढ़ा है, ठीक है, और काफ़ी बार मैंने आप लोगों को बताया भी है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे जॉर्ज फ्लॉयड कौन थे। यहाँ पर ये जो पिक्चर देख रहे हो आप, ठीक है, जो पोस्टर है ये जॉर्ज फ्लॉयड का है। तो हुआ क्या था, एक पुलिस था यूएस के अंदर, एक पुलिस वाला जिसका नाम है डेरेक चॉविन, ठीक है। इसने क्या कर दिया, कि जो ये जॉर्ज फ्लॉयड हैं, ठीक है, इसके गर्दन पर रखकर जो है अपनी जो नी होती है ना, नी गर्दन पर रखकर जान से मार दिया था। तो उसके बाद काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ, ठीक है, क्योंकि अगर हम लोग यूएसए के अंदर देखें तो इस टाइप के इंसिडेंट्स आपको पहले भी बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। ये काले गोरों को लेकर भेदभाव काफ़ी ज़्यादा करते हुए नज़र आते हैं, ठीक है। जो ब्लैक लाइव मैटर्स करके उसके बाद कैंपेन वगैरह भी चला था, ठीक है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी। तो अब यहाँ पर जिस पुलिस वाले ने मारा था, ठीक है, इन व्यक्ति को, तो उस पुलिस वाले को लगभग 22 साल की जेल हो चुकी है। तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। नाउ आर्टिकल कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो आर्टिकल आप लोग ये एग्जाम्पल के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप लोगों के लिए कोई क्वेश्चन आता है रेसिज्म वगैरह से रिलेटेड, तो आप लोग इसका बिल्कुल मतलब अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। देन उसके बाद बढ़ते हैं आगे, देखेंगे next article science and tech के पेज पर आएंगे। तो यहाँ पर मैं सारे आर्टिकल डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है। यहाँ पर मैं यहाँ पे ये दो आर्टिकल डिस्कस करने वाला हूँ जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये और ये हम लोग डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद इसको आप लोग रीड कर सकते हो। वही बोला गया है जो ब्लाइंडनेस यानी अंधापन है वो ज़्यादा देखने को मिल रहा है आज के टाइम पर इंडिया के अंदर। आइज़ वगैरह काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कमज़ोर हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं जैसे जैसे एज ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। लेकिन अब क्या है, ये आर्टिकल आप देख पाओगे, यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जानने को मिलेगी, कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन भी है। अब यहाँ पे मीटियोराइट है, मीटियोराइट के लिए हम लोगों ने कुछ क्लूज़ आप कह सकते हो, क्लूज़ क्या ले सकते हैं मीटियोराइट से, वो यहाँ पे बताया गया है। तो नवंबर 13 की बात है, 2015 में एक मीटियोराइट गिरा था। कहाँ पर? आसाम के अंदर, आसाम के आसपास यहाँ पे कमर कमर गाँव के आसपास यहाँ पे ये गिरा था। और इस मीटियोराइट का जो वेट है, डोंट वरी मैं आपको बताऊंगा मीटियोराइट क्या होता है। इसका जो वेट था वो लगभग 12 केजी के आसपास था, ठीक है, 12 किलो के आसपास था। साइंटिस्ट ने इसको पूरी तरह से डिकोड किया, इसके अंदर रिसर्चेस करी, स्टडीज़ करी, कौन कौन से मिनरल्स पाए जा रहे हैं, ठीक है, इसको क्लासीफाई किया गया एक कॉन्ड्राइट के कॉन्ड्राइट की तरह, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पता ये चला है कि जो ये नई स्टडी है ये बताती है कि मीटियोराइट को स्टडी करने से हम लोग अर्थ का जो लोअर मेंटल है उसके बारे में जान सकते हैं। आपको मालूम होगा अर्थ का क्रस्ट मेंटल जो होता है, ठीक है, हाँ, उसी के बारे में बातचीत हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं ये चीज़ तो डिफाइन नहीं कर सकता, क्रस्ट मेंटल, देन उसके बाद फिर उसके बाद और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आएंगे तो वो आपको ज्योग्राफी के अंदर पढ़ने को देखने को मिलेंगे, ठीक है। धीरे धीरे पढ़ लोगे, डोंट वरी, धीरे धीरे सिलेबस कवर होता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि किस चीज़ के बारे में यहाँ पर एक तरीके से देखो ये जो मीटियोराइट है इसके ऊपर रिसर्चेस कर कर हम लोग ये पता लगा सकते हैं कि किस तरीके से जो हमारा प्लानट है अर्थ वो बना है, ठीक है। हम लोग इंटरेस्टेड रहते हैं हमेशा से जानने के लिए प्लानट कैसे फॉर्म हुआ है और हम लोग इस आ, से जान सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, ठीक है। बहुत सारी स्टडीज़ वगैरह ये भी बताती हैं कि ये जो कमरगांव मीटियोराइट है जी, ये जहाँ पर गिरा था उसी का नाम दे दिया गया है इसको कमरगांव मीटियोराइट। इसके अंदर आपको बहुत सारे मिनरल्स देखने को मिलेंगे जैसे कि ओलिविन, पायरोक्सिन, ठीक है, प्लेगियोक्लेस, क्रोमाइट करके यहाँ पे बहुत सारे मिनरल्स देखने को मिलते हैं। और ये सारी चीज़ें आपको अर्थ के अपर मेंटल के अंदर भी देखने को मिल जाती है। जैसे कि ओलिविन है वो अर्थ के अपर मेंटल में भी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर ये बोला गया है कि हम लोग इससे पता लगा सकते हैं आराम से कि जो अर्थ वगैरह कैसे फॉर्म हुई है, इसके ऊपर रिसर्चेस काफ़ी ईजी हो जाएंगी।
उसके बाद जो ये मीटियोराइट वगैरह है ये ओरिजिनेट होता है एस्टेरॉयड बेल्ट से। कौन से वाले? जो मार्स और जुपिटर के बीच के एस्टेरॉयड बेल्ट हैं वहाँ से निकल कर आता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बात करें तो ये जो डिफरेंट डिफरेंट मीटियोराइट्स होते हैं ये हम लोग इसके थ्रू अंडरस्टैंड कर सकते हैं इनकी जो है किस तरीके से जो हमारा प्लांट वगैरह फॉर्म हुआ है। बार बार वही चीज़ें बताई गई हैं जो यहाँ पर एक ऑथर बोलते हैं, एक आईआईटी के खड़गपुर के यहाँ पर रिसर्चर्स हैं जिनका कहना यहाँ पर यही बिल्कुल सेम चीज़ है जो कि मैं अभी आप लोगों को बार बार बता रहा हूँ। नाउ ये मीटियोराइट होते क्या है तो चलो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग ये वाला पिक्चर देख पा रहे होंगे। देखो आपको तीन कॉन्सेप्ट देखने को मिलते हैं, एक होता है मीटियोराइट, दूसरा होता है मीटियोर और तीसरा होता है मीटियोरॉइड, है ना। ये तीन कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर कन्फ्यूज़न रहता है, लेकिन आज के बाद ये कन्फ्यूज़न कभी नहीं होगा। देखो ये एक ही चीज़ होती है, यानी कि एक तरीके से मैं आपको मीटियोराइट बताऊं तो ये एस्टेरॉइड होते हैं जो कि रॉकी पार्टिकल्स होते हैं ना, वही पार्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, बड़े बड़े पत्थर के टुकड़े जो होते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि ऊपर स्पेस में आपको ये सारे देखने को मिलेंगे। अब जब ये टुकड़ा, एक तरीके से मैं आपको ये टुकड़ा जो है इसकी बात कर रहा हूँ, ये टुकड़ा अगर स्पेस में होगा, ध्यान से सुनना, अगर ये अंतरिक्ष में होगा तो इसको हम लोग मीटियोराइट बोलते हैं। अब ये गिरना चालू होगा, गिरना चालू होगा जैसे यहाँ पर ये पृथ्वी दे रखी है, जो पृथ्वी यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ठीक है, ये अर्थ स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे गिरना चालू होगा और ये जैसे ही अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करेगा इसको हम लोग मीटियोर बोलते हैं, ठीक है। पहले इसको मीटियोराइट बोला जाता है जब ये स्पेस में होता है, जब ये गिरना चालू होता है एटमॉस्फेयर में पहुंचता है तो उसको मीटियोर बोला जाता है। एटमॉस्फेयर पहुंचने के बाद एक एक जगह पर जाकर गिर जाएगा, ये ग्राउंड पर गिर जाएगा। जैसे यहाँ पर किसी सरफेस पर गिरता है, अगर जैसे गिरेगा किसी सरफेस पर देन उसको हम लोग मीटियोराइट बोलते हैं, ठीक है। है एक ही चीज़, लेकिन इसकी जो अलग अलग पोजीशन के हिसाब से जो है इसको अलग अलग नाम दिया गया है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है जिसके अंदर बताया गया है क्या इंसेक्ट्स माइग्रेट करते हैं, यानी कि जो ये कीटा कीड़े वगैरह हैं ये इधर से उधर जाते हैं। हाँ बिल्कुल, यहाँ पे देखो अगर करते हैं तो कौन से इंसेक्ट्स हैं जो कि लॉन्गेस्ट माइग्रेशन रूट होता है इनका। वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखो यहाँ पर रिसर्चेस ये बताती हैं बहुत सारे ड्रैगन फ्लाइज हैं, बीटल्स हैं, बटरफ्लाइज हैं, लोकस्ट, मॉथ, ये सब जानी जाती हैं कि ये लोग माइग्रेट कर सकते हैं अपनी ब्रीडिंग सीजन के टाइम पर, ठीक है, और डिस्टेंस ट्रैवल कर सकते हैं बहुत ज़्यादा लंबा। ये अलग अलग प्रजाति के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सी प्रजाति कितना लंबा डिस्टेंस ट्रैवल कर सकती है। और एक रीसेंट स्टडी हुई है पी एन ए एस की, ठीक है, जिसमें यह बताया गया, ये आपको ध्यान रखना है, नोट डाउन करके रख लेना, पेंटेड लेडी बटरफ्लाई, ठीक है। अब जो ये पेंटेड लेडी बटरफ्लाई है जिसका नाम है वनेसा कार्डोई, ये लगभग ट्रैवल कर सकती है बारह हज़ार से चौदह हज़ार किलोमीटर, बिल्कुल बारह हज़ार से चौदह हज़ार किलोमीटर राउंड ट्रिप्स आप कह सकते हो कि ये माइग्रेट कर सकती है। और इसी के साथ ये लॉन्गेस्ट एनुअल इंसेक्ट माइग्रेशन हो जाता है, और जिसको यहाँ पर हम लोग बोल रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो ये पेंटेड लेडी बर्ड है कहाँ पे देखने को मिलती है? ये आपको सब सहारन अफ्रीका के अंदर देखने को मिलेगी। जो ये बटरफ्लाई है इसके अंदर ये सक्षमता है कि ये ट्रैवल कर सकती है यूरोप से, और आप कह सकते हो यूरोप को ट्रैवल कर सकती है सहारा डेजर्ट को क्रॉस करते हुए। अगर वेदर कंडीशंस वगैरह अच्छी रहेंगी तो ऑब्वियस ही बात है ये लंबी दूरी तक तय कर सकती है, माइग्रेशन कर सकती है। उसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। देन उसके बाद आएंगे पेज नंबर 11 के ऊपर। यहाँ पर आपको एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा जिसके अंदर डिस्कशन क्या है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को लेकर। ईडी ने ट्रांसफ़र कर दिया है डिफ़ॉल्टर्स को, जो एसेट्स है आप कह सकते हो कि आपके <laughs> डिफ़ॉल्टर्स को ईडी ने ट्रांसफ़र किया है जो डिफ़ॉल्टर्स का एसेट है किसको, पब्लिक सेक्टर बैंक्स को। अब यहाँ पे डिफ़ॉल्टर्स का मतलब क्या है, देखो बहुत सारे लोग हैं जो कि पैसा लेके भाग जाते हैं इंडिया से दूसरी दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, जैसे कि सबसे फेमस नाम आज के टाइम का मेहुल चौकसी, लेकिन ओवरऑल सबसे फेमस की बात करें तो विजय माल्या, नीरव मोदी, ठीक है, ये सारे लोग हैं, ठीक है। यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं कि लोन वगैरह लेकर ये भाग जाते हैं बाहर, जो है दूसरी कंट्री के अंदर जाकर वहाँ की सिटीजनशिप ले लेते हैं। ऐसी कुछ सिचुएशन देखने को मिल जाती है। नाउ हो क्या रहा है, इससे हमारी कंट्री को लॉस होता है। जिस बैंक से लिया है वो बैंक घाटे में जा रहा है, ठीक है। आप चाहे कुछ भी कर दो, ठीक है, बैंकरप्ट उसको आ, कह सकते हो कि बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दो, कुछ भी कर दो, लेकिन उससे क्या है प्रॉब्लम्स तो बैंक्स वगैरह को देखने को मिल रही है। लेकिन अब आपको ध्यान देना है जो इस टाइप के केसेस होते हैं वो हैंडल करता है ईडी, यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यहाँ पर इस चीज़ को हैंडल करता है। अब यहाँ पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या होता है ये मैंने आपको कल भी बताया था, मैं अभी बता दूंगा थोड़ी देर में, डोंट वरी। तो ये जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है इसने यहाँ पर क्या कर लिया था, इन लोगों के एसेट्स वगैरह को सीज़ कर लिया, इनके जो फ्लैट प्रॉपर्टी जो भी है, जो भी यहाँ पर आपको एसेट्स देखने को मिलेंगे उसको सीज़ कर लिया गया एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के थ्रू। और यहाँ पर यह बताया जा रहा था कि इन लोगों ने मिलकर कम से कम इंडिया को नुकसान पहुँचाया है बाईस हज़ार पाँच सौ पिचासी करोड़ रुपए का, जिसके अंदर से लगभग अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए तक तो ईडी ने इनके एसेट्स वगैरह सीज़ कर लिए हैं, ठीक है, इनके एसेट्स वगैरह जब्त कर लिए गए हैं। अब जो है इसी एसेट्स के अंदर से जो ये बैंक्स हैं इनको थोड़ा बहुत ट्रांसफ़र कर दिया गया है, लगभग छः हज़ार के आसपास, छः हज़ार से ज़्यादा करोड़ रुपए ट्रांसफ़र कर दिए गए। अब ऑब्वियस सी बात है इससे कुछ ना कुछ तो इन लोगों को रिलीफ मिलेगा ही, ठीक है, बैंक्स जो हैं कहीं ना कहीं रिकवर कर पाएंगे। तो यहाँ पर इतना पैसा ईडी के द्वारा दिया गया है। चलो अब बात करते हैं ये ईडी होता क्या है। यहाँ पर आप देख पाओगे एक और आर्टिकल आ जाया था ईडी से ही रिलेटेड, क्योंकि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अरेस्ट अरेस्ट कर दिया है जो देशमुख के दो एड्स हैं उन लोगों को यहाँ पे अरेस्ट किया गया है। अब यहाँ पर देशमुख कौन है ये आपको मालूम होगा, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है अनिल देशमुख, ये फॉर्मर महाराष्ट्र के होम मिनिस्टर हैं, ठीक है। अब यहाँ पे फिलहाल ये आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इस वजह से मैंने इसको डिस्कस नहीं किया। यहाँ पर आप देख पाओगे एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में चर्चा हो रही है, तो ये क्या है यहाँ पर आप लोगों को पता चल जाएगा। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जीएस पेपर टू में आपको बहुत सारा सिलेबस देखने को मिलेगा, जैसे कि statutory body, regulatory and various quasi judicial bodies.
प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पढ़ना है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के ऑब्जेक्टिव्स, फंक्शन और कंपोजिशन। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कंट्रोवर्सीज पढ़नी है जो करंट अफेयर में आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि अभी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने इतना इतना अमाउंट जब्त कर लिया है और उसके बाद जो है इस बैंक को ट्रांसफ़र कर दिया है, जैसे कि ये करंट न्यूज़ हो गई। अब हम लोग बात करते हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की, तो एक मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। ये दो लॉज को लेकर काम करती है, दो कानून को इनेक्ट करती है, खासकर किन किन से, एक तो फेमा है, दूसरा पीएमएलए है। तो यहाँ पर आपको लोगों को इसको देख लेना है क्योंकि आगे फिर से इसके बारे में चर्चा हो रही है। फेमा मतलब फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 और उसके बाद पीएमएलए का मतलब prevention of money laundering act. Money laundering का मतलब यह है कि जो ब्लैक मनी होता है उसको वाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है, तो उसको रोकने के लिए भी यहाँ पर ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट वर्क करता है। और जो फॉरेन एक्सचेंज को लेकर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको भी यहाँ पर ये जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है वो देखता है। उसके बाद इसकी हिस्ट्री की बात करें, इतिहास बात करें इसके इतिहास की, तो ये जो डायरेक्टरेट है ये आया था फर्स्ट मई 1956 में। इसको पहले एनफोर्समेंट यूनिट बोला जाता था, लेकिन 1957 में इसका जो नाम है वो बदल दिया गया, यूनिट से इसका नाम बदल दिया गया, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट कर दिया गया। पहले ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंडर में आता था, लेकिन अब इसको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर में डाला जाता है, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इसको देखता है, ठीक है। और उसके बाद इसकी जो पावर्स वगैरह की बात करें तो मैंने आपको बताया दो लॉज को लेकर बात करता है, जो फेमा हो गया और पीएमएलए हो गया, जो कि अभी हमने डिस्कस किया था ऊपर। कंपोजिशन की बात करें तो यहाँ पर कौन-कौन देखने को मिलते हैं, बहुत सारे डायरेक्टर, इस डायरेक्टरेट के अंदर बहुत सारे ऑफिसर्स होते हैं, जैसे कि custom, central excise, income tax officers, यहाँ सबसे यहाँ पे ऑफिसर्स को लिया जाता है। फंक्शंस की बात करें तो मैंने अभी आपको बताया कि जैसे कि फुजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट हो गया, इसके रिगार्डिंग काम करते हैं। फुजिटिव मतलब वही जो भगोड़े लोग होते हैं, पैसा लेके भाग जाते हैं, जो कि अभी हमने डिस्कस किया था, ठीक है, उन लोगों को भी यहाँ पर यह हैंडल करता है। उसी के साथ यहाँ पर जो फॉरेन एक्सचेंज वगैरह है या फिर जो स्मगलिंग वगैरह देखने को मिलती है फॉरेन एक्सचेंज को लेकर, तो उन चीज़ों को भी यहाँ पर ये रोकता हुआ नजर आता है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। इनकी अपनी खुद की स्पेशल कोर्ट है जिसको हम लोग पीएमएलए कोर्ट बोलते हैं, जो भी यहाँ पे केसेस देखने को मिलते हैं वो उस कोर्ट के अंदर ही सुलझाए जाते हैं। ओके, नाउ अब हम लोग कल वाले, सॉरी, अब आपको मालूम होगा 22 तारीख के शायद कुछ एडिटोरियल्स रह गए थे, दो एडिटोरियल रह गए थे। मैंने बोला था कि संडे में डिस्कस करेंगे, तो आज थोड़ा सा टाइम है तो हम लोग आज उन एडिटोरियल को भी डिस्कस कर लेते हैं। नाउ आपको मालूम होगा 22 तारीख को हमने दो एडिटोरियल छोड़ दिए थे, ये वाले एडिटोरियल सारे डिस्कस कर लिए थे कि इंडिया के लेकर क्या सिचुएशन है, ये सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, परपेचुअल वॉर वगैरह ये सब कुछ बात कर ली थी। नाउ यहाँ पे बात करते हैं, ये वाला एडिटोरियल हमने छोड़ा था तो इसके बारे में बात करें। यहाँ पर डिस्कशन किया गया है फेडरल स्ट्रक्चर के बारे में, तो ये आप लोग पॉलिटी में भी पढ़ोगे, ये जो कॉन्सेप्ट है फेडरल स्ट्रक्चर का मतलब होता है संघवाद वाला ढांचा। संघवाद का मतलब अब यहाँ पर जो स्टेट्स हैं और जो सेंटर है ये आपस में मिलकर काम करें, ठीक है, तो इसको हम लोग फेडरल स्ट्रक्चर बोलते हैं। और इंडिया के अंदर आपको फेडरल स्ट्रक्चर ही देखने को मिलेगा, स्टेट्स और सेंटर्स दोनों ही वर्क करते हैं। अब यहाँ पे बोला यह जा रहा है स्टेट्स अगर जो है डायरेक्टली टैक्स को कलेक्ट करें तो वो ज़्यादा बेनिफिट भी होगा और वो लोग लेस डिपेंडेंट होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। अभी आपको मालूम होगा जो टैक्स वगैरह है वो इंप्लीमेंट करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, तो यहाँ पर ये बोला गया है कि स्टेट्स गवर्नमेंट उसको ले, जो भी कलेक्शन वगैरह टैक्स का वो स्टेट गवर्नमेंट करती रहे, इससे उस पर रेवेन्यू भी जनरेट होगा। साथ ही साथ यहाँ पर क्या होगा, वो लोग लेस डिपेंडेंट होंगे सेंट्रल के पास, क्योंकि अभी छोटा छोटा पैसा भी मांगना पड़ता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट से यहाँ पर बार बार कहना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें बोली गई हैं। अब आप लोग यहाँ पर और चीज़ें क्या देख पाओगे कि कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन तो वैसी वाली दी गई है कि आप कह सकते हो यूनिटी ऑफ इंडिया को प्रिजर्व करने के लिए एक great cons of time of India, जैसे कि आप कह सकते हो कि रूलर्स वगैरह त्रावणकोर के, हैदराबाद के, जोधपुर, भोपाल, जूनागढ़ के, इन लोगों ने अपनी अलग अलग कंट्रीज़ को बनानी चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। और इंडिया को भी आप कह सकते हो कि यूनाइटेड एक तरीके से जितने भी राज्य वगैरह थे इन सबको मिला लिया गया था, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो राज्य वगैरह हैं ये लोग छोड़ नहीं सकते इंडिया को, ऐसा यहाँ पे हमारे पास संविधान में है सब कुछ, ठीक है, कि स्टेट्स वगैरह को मिलाकर हम लोगों ने पूरी तरह से इंडिया को बनाया है। ये लोग अलग नहीं हो सकते, चाहते थे ये लोग अलग अलग अपनी कंट्रीज़ को बनाना, लेकिन ऐसा हमने होने नहीं दिया है। आपको मालूम होगा प्रिंसली स्टेट्स वगैरह जब ये देश आज़ाद हो रहा था तो प्रिंसली स्टेट्स जो हैं मर्ज नहीं कर रहे थे हमारे साथ, और ऐसे ही आपको पता होगा कश्मीर के साथ भी था, ठीक है। लेकिन बाद में इन सबको ऐड किया गया धीरे धीरे और उसके बाद एक अखंड भारत बनाया गया है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग बात करें तो यूएस के अंदर आप लोगों को अलग सिस्टम देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर आपको अलग अलग स्टेट्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोगों को वहाँ पर सिटीजनशिप भी देखने को मिलती है तो अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना है तो भी आपको यहाँ पर, आप पहली बात वहाँ पर दो सिटीजनशिप रख सकते हो, ठीक है, आपको सिटीजनशिप बदल बदलवा भी सकते हो आराम से, वो सारी चीज़ देखने को मिलती है। लेकिन इंडिया के अंदर सिंगल सिटीजनशिप देखने को मिलती है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो जाती हैं, ठीक है। कुछ पॉलिटी के कॉन्सेप्ट हैं। देन उसके बाद टैक्स को लेकर डिस्कशन किया गया है कि जो डायरेक्ट टैक्स है वो इनकम टैक्स है, कॉर्पोरेट टैक्स है। यूएस के अंदर जो फेडरल है और स्टेट गवर्नमेंट है दोनों ही टैक्स कलेक्शन करते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। लेकिन अगर हम लोग बात करें इंडिया के अंदर जो डायरेक्ट टैक्स हैं वो पूरा का पूरा कलेक्ट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा। तो ऐसा यहाँ पे होना नहीं चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर आप कह सकते हो कि उसको टैक्स को कलेक्शन करने के बाद देन उसके बाद वो जो अमाउंट है वो स्टेट्स तक पहुँचता है। तो इससे अच्छा ये है कि स्टेट्स जो है इन फंड्स को कलेक्ट करे, जिससे कि स्टेट्स को भी फ़ायदा होगा और स्टेट्स जो है हमेशा जो सेंट्रल के ऊपर ये डिपेंडेंसी है उसको ख़त्म कर पाएगा। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो सेस वगैरह ऐड किया है बहुत सारे आइटम्स के ऊपर, टैक्स के ऊपर टैक्स लगा रखा है, ठीक है, और उसकी वजह से यहाँ पर कलेक्शन वगैरह भी अच्छा हो जाता है। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो वो लोग टैक्सेस वगैरह ले रहे हैं किसके थ्रू, लिकर वगैरह के, प्रॉपर्टी, रोड व्हीकल्स के ऊपर यहाँ पर ये टैक्स थोड़ा बहुत कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से आपको मालूम होगा कि शराब की वजह से यहाँ पर इसके दाम बढ़ा, इसको ही सबसे पहली बात ओपन कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पर इससे काफ़ी ज़्यादा टैक्स कलेक्शन वगैरह देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर क्या है, बहुत सारे पुअरर स्टेट्स हैं जो कि आप कह सकते हो कि बहुत सारे स्टेट्स तो ऐसे हैं जो कि 26 परसेंट तक अपना जो टोटल रेवेन्यू है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से लेते हैं। उसके बाद बहुत सारे पुअर स्टेट्स हैं जो कि 50 परसेंट तक भी अपना टोटल रेवेन्यू सेंट्रल गवर्नमेंट से लेते हैं। तो इसके अंदर हमें बदलाव करने की ज़रूरत है और बदलाव एक छोटा सा ये हो सकता है, जो टैक्स वाला कलेक्शन वाली पावर्स है वो हम लोग स्टेट्स को दे सकते हैं। स्टेट्स जो हैं वो डायरेक्टली टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करने के बाद उनकी जो डिपेंडेंसी है सेंटर के ऊपर वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अब होता क्या है कि देखो उत्तर प्रदेश जो है टैक्स में बहुत कम कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश आप कह सकते हो एक लार्जेस्ट पॉपुलेशन इंडिया के अंदर यहाँ पर उत्तर प्रदेश की, और ये लोग 3.12 परसेंट ही यहाँ पर कंट्रीब्यूट करते हैं अपना। लेकिन क्या होता है सेंट्रल गवर्नमेंट को इनको ज़्यादा पैसा देना होता है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ही हर एक स्टेट्स को अलोकेट कर रही है। तो अगर मान लो कोई स्टेट है जो कि बहुत अच्छा काम कर रही है, ठीक है, बहुत अच्छा काम करने के बाद वो सरकार को बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करके दे रही है, तो क्या होगा कि उसको भी यहाँ पर उसको अगर वहाँ की पॉपुलेशन कम है तो उसको कम मिलेगा, ठीक है, उसकी उसके हिसाब से उसके अकॉर्डिंग के आप कह सकते हो उसकी कितनी लिमिट है उसके हिसाब से जो है वहाँ पर ये चीज़ें मिलने वाली हैं। तो ऐसी यहाँ पर प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं, तो उसी को लेकर यहाँ पर चर्चा करी गई है। ऑथर ने यहाँ पर एक छोटा सा स्टेटमेंट दिया है कि भाई स्टेट्स को जो है अपनी टैक्स कलेक्शन की पावर दी जाए। और उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर देख पाओगे जिसके अंदर बात करी गई है a case to decriminalise suicide. अभी क्या है, अगर किसी ने सुसाइड अटैम्प्ट करने की कोशिश करी है भाई वो बच गया तो फिर बच गया तो उसके ऊपर फिर से कार्रवाई चलेगी। उसके ऊपर यहाँ पर आप कह सकते हो कि सेक्शन 309 के अकॉर्डिंग उसके ऊपर कार्रवाई चल सकती है, उसको सज़ा मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर यह बोला गया है कि भाई उस सुसाइड का जो आप कह सकते हो कि आप कह सकते हो ये क्रिमिनलाइज है, इसके ऊपर किसी ने अटैम्प्ट करने की कोशिश करी है तो फिर इसको आप कह सकते हो क्रिमिनल तौर पर आप ट्रीट कर रहे हो, तो ये ऐसा चीज़ें नहीं होनी चाहिए। इसको पहली बार डिक्रिमिनलाइज कर दो, ठीक है। यानी भी मतलब इसके लिए कुछ और प्रोविजंस लेकर आओ यार। उस बंदे को मतलब अगर वो सुसाइड कर रहा है, कुछ ना कुछ डिप्रेस्ड मैटर होगा या कुछ ऐसा मैटर होगा जिसकी वजह से उसने ये स्टेप उठाया है, तो उसको कुछ आप कह सकते हो उसके माइंड को थोड़ा अच्छा करने के लिए या फिर कुछ और प्रोविजंस लेकर आओ जिससे कि हम लोग यहाँ पर इस डिक्रिमिनलाइज इस जो क्रिमिनलाइजेशन है सुसाइड का उससे बच सकें, ठीक है। इंडिया के अंदर एक हाईएस्ट सुसाइड रेट आपको देखने को मिल जाएगा साउथ ईस्ट एशियन रीजन के अंदर में, और ये डब्ल्यू एच ओ ने बोला है। और ये जो सारे सुसाइड है किस वजह से हो रहे हैं, depression, chronic ill health, guilt, trauma, substance abuse, failure in exams, loss of loved ones करके यहाँ पर आपको ये सारे देखने को मिल जाएंगे। ये सारे रीजंस है जिसकी वजह से सुसाइड रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। क्राइम और पनिशमेंट की बात करें तो लगभग सेक्शन तीन सौ नौ है इंडियन पिनल कोड का, ये एक पीनल प्रोविज़न देता है अगर कोई सुसाइड अटेम्प्ट करता है तो फिर यहाँ पर सुसाइड अटेम्प्ट करने के बाद अगर वो बच जाता है तो उसके ऊपर ये सेक्शन 309 लगा दिया जाता है और यहाँ पे एक तरीके से बोला जाएगा उसने एक क्राइम किया है और एक सिंपल इम्प्रिजनमेंट इम्प्रिजनमेंट मिल जाता है, मतलब कि लगभग एक साल की सज़ा मिल जाती है या फिर फ़ाइन देना पड़ेगा या फिर सज़ा और फ़ाइन दोनों यहाँ पर उसके ऊपर लागू होगा, ठीक है। ये जो क्रिमिनलाइजेशन वाला सिस्टम है ये हमने ब्रिटिश पार्लियामेंट से लिया था, लेकिन ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया है, लेकिन इंडिया के अंदर अभी भी ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। इंडिया के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा एक बिल है जो कि रिपील करता है सेक्शन 309 को। ये पहली बात इंट्रोड्यूस किया गया था राज्यसभा के अंदर 1972 के अंदर, लेकिन इसको पास नहीं किया गया। उस समय क्या हुआ था, जो लोकसभा है वो डिसॉल्व हो गई थी, राज्यसभा डिसॉल्व होगी नहीं तो लोकसभा ही डिसॉल्व होगी, लोकसभा डिसॉल्व हो गई थी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे उसी को लेकर बहुत सारे केसेस आए और बहुत सारे जजमेंट्स आए, बहुत सारे जजमेंट्स फेवर में देखने को मिले, बहुत सारे जजमेंट्स अनफेवर में देखने को मिले। फेवर में कि मतलब ये आप कह सकते हो एक केस हुआ था Gyan Kaur versus state of Punjab, जहाँ पे कोर्ट ने यहाँ पे ये बोला है कि लोगों के पास राइट टू लाइफ है वो एक नेचुरल एम्बॉडीड है आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, लेकिन सुसाइड एक अननेचुरल टर्मिनेशन है, ठीक है। तो लोगों ने यहाँ पर फेवर किया है कि भाई ये जो आर्टिकल थ्री तीन सौ नौ है, ये जो क्रिमिनलाइजेशन है सुसाइड का वो बिल्कुल सही है। उसी तरीके से एक और केस हुआ था अरुणा अरुण रामचंद्र शांग Arun Ramchandra Shanbhag versus union of India करके केस हुआ था, जहां पर यह भी बताया गया, अगेन इन लोगों ने यहाँ पे फेवर किया इस चीज़ को। उसी तरीके से एक और केस हुआ था Maruti Shripati Dubal versus state of Maharashtra, तो यहाँ पे भी इन चीज़ों को फेवर किया गया, मतलब ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, क्रिमिनलाइजेशन होना चाहिए, मतलब अगर कोई सुसाइड अटैम्प्ट करता है तो उसको यहाँ पर उसके ऊपर कार्रवाई चलनी चाहिए, ऐसे यहाँ पे इन लोगों ने बोला। लेकिन बहुत सारे कोर्ट्स ने इस चीज़ को अपोज़ किया है, जैसे कि आपको एक केस देखने को मिलेगा Chenna Jagadeeshwar versus state of Andhra Pradesh, then उसके बाद P Rathinam versus union of India करके, और फिर बॉम्बे हाई कोर्ट के यहाँ पर ये सारी चीज़ डिक्लेयर करी है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने तो इनफैक्ट ये भी बोल दिया सेक्शन 309 अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि अगर हमारे पास राइट टू लाइफ है तो ये भी हमारे पास होना चाहिए, right to not to right not to live भी होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखो इस चीज़ को प्रमोट करने की बात नहीं करी गई है, बेसिकली यहाँ पर यही बोला गया है कि देखो सुसाइड को डिक्रिमिनलाइज किया जाए, क्योंकि ये बिल्कुल भी सही चीज़ नहीं देखने को मिलेगी। उसके प्रति आपको दूसरा प्रोविजन लाना पड़ेगा ताकि उस बंदे को उस उस सिचुएशन से निकाला जा सके। उसके बाद यहाँ पे पार्लियामेंट ने पास करा एक, आज के टाइम पे आप देख पाओगे 2017 में पार्लियामेंट ने पास किया था mental health care act section 115 sub clause 1 के अंदर में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग इस टैकल करते हुए चल रहे हैं इन चीज़ों को, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने लेकर आया है। लेकिन फिर भी यहाँ पर मेंटल अगर इलनेस वगैरह बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इंडिया के अंदर देखने को मिलेगी। लेकिन आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को सबसे पहली बात ये जो सेक्शन 309 है ये हटाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो जाती है और बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट सही है भी नहीं, क्योंकि जिस बंदे ने यहाँ पर सुसाइड अटैम्प्ट करने की कोशिश करी है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड होगा, वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स में होगा, तब जाके उसने सुसाइड अटैम्प्ट करने की कोशिश करी है, ठीक है। तो उसके खिलाफ यहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। देन उसके बाद आपको मालूम होगा कि जो ये मेंटल हेल्थ वाले हैं, जिनकी मेंटल हेल्थ है, ठीक है, वो तो बच जाएंगे, यानी कि जिनकी जो कि मेंटली थोड़ा बहुत यहाँ पर इलनेस है, मेंटली कुछ बीमारी है, अगर वो सुसाइड अटैम्प्ट करते हैं तो वो लोग बच जाएंगे, लेकिन यहाँ पर उनको सज़ा नहीं मिलेगी। लेकिन क्या है, अगर कोई सही बंदा है, सही व्यक्ति है, वो यहाँ पर सुसाइड अटैम्प्ट करने की कोशिश करता है तो अगर वो बच जाता है तो उसके खिलाफ यहाँ पर ये सारे चार्जेस लगाए जाते हैं। ओके, तो गाइज़ यहाँ पर ये था कंप्लीट आर्टिकल। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। छोटे छोटे आर्टिकल थे, ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नहीं। जो भी चीज़ें वो मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर आपके सामने बता दी हैं, ठीक है। तो।
आई होप अब आपको सब समझ में आ गया होगा। सारे आर्टिकल पूरे हो चुके हैं, दो पेंडिंग आर्टिकल थे वो भी यहाँ पे पूरे हो चुके हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।